नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका, आज मैं आपके लिए बहुती फाइदेमंद होम रेमेडी लेकर आई हूँ, ये घरेलू उपचार दर्द में काफी फाइदेमंद है, कहीं भी दर्द हो, जैसे गुटनों का दर्द, कमर का दर्द, जोरों का दर्द, सरीर के किसी भी ह होम रेमेडी जो है, वो बहुती जादा राहत देगा, और आप लगतार इस्तेमाल करेंगे, तो जर्जे ही ठीक कर देगा, तो इस होम रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहली चीच जो हमें चाहिए, वो है हर सिंगार के पत्ते, हर सिंगार एक दिब्य चमतकारी पोधा है जिसे रात की रानी, परिजार, हर सिंगार, नाइट, जेजमिन कहा जाता है, आपके इधर इस पोध्य को क्या कहा जाता है कॉमेंट में जरूर बताए, ताकि सभी लोग इसके और भी नाम जान सके और पाइदा ले सके, पोरानिक कथा कहानियों के अनुसार, मानियता है कि यह पोधा, पिर्थवी का पोधा है ही नहीं, दानवा और देपताओं के बीच समुन्दर मन्थन से यह पोधा निकला था, जिसे कि इंदर देव अपने साथ इंदर लोग लेकर चले गए और वहां उन्होंने इसे लगाया था, पोरानिक मानियता यह भी है कि इंदर लोग से यह पोधा पिर्थवी पर भगवान श्री क्रिशन जी ने अपनी पत्नी सत्य भामा के लिए लाए थे, इस पोधे में खिलने वाले फूल सफेग रंके होते हैं और फूल की डंडिया नारंगी कलर की होती है, फूल दिखने में बेहत खुबसूरत होता है और इसकी खुस कहा यह भी जाता है कि माता सिता जी हर सिंगार के फूलों से अपना सिंगार किया करती थी, इसलिए इस फूलों का नाम हर सिंगार परा, माता सिता जी को भी यह फूल अत्यदिक प्रिये थे आयुरुवेद के अनुसार इसके पत्ते, फूल, डंडियां सभी हमारे स्वास्त के लिए फाइदे मंद हैं, चेहरे को सुंदर बनाने के लिए, बालों के लिए, सरीर की बिमारियों को ठीक करने के लिए ये बहुती उप्योगी है परिजात के पत्तों से कई तरह की बिमारियों में आराम मिलता है, जैसे की परिजात के पत्तों का काधा पीने से बुखार, मलेरिया, डेंगू और चिकुनगुनिया जैसी बिमारियों में आराम मिलता है यदि आपको सर्दी, खासी, जुखाम है तो उसमें भी इसके पत्तों का काधा पीने से बहुती ज़ादा आराम मिलता है परिजात के पत्तों का काधा पीने से जोरों के दर्द और सूजन में भी राहत मिलता है इसके पतों का काधा पीने से पाचन किया सुधरती है और अपच की समस्या दूर होती है और परिजात के पतों का काधा पीने से गठिया और अर्थराइटिस जैसी बिमारियों में भी आराम मिलता है यदि किसी के पेट में कीरा हो गया तो इसका काढ़ा देने से पेट के कीरे भी समाप्त हो जाते है अब जानते हैं जोरों के दर्द में अराम पानी के लिए परिजाद के पत्तों का काढ़ा बनाने का तरीका सबसे पहले 3-4 परिजाद की पतियों को लेना है और उसे बरियां से स्टाप पानी से रगर-रगर कर दो ले अब एक पैन में एक गिलास पानी डाले और उसमें इन पतियों को तोर कर डाले अब गैस का फ्लेम ओन करके पानी को उबलने दे धीमी आज पर हमें पानी के साथ पतियों को पताना है जब एक गिलास पानी आधा गिलास हो जाए तो उसे चान कर और आपको थोरा ठंदा कर लेना है पूरी तरह से ठंदा नहीं कीजेगा इतना ठंदा करना है कि आप आसानी से पी सके और धीरे धीरे इसे आपको पी लेना है सुबह सुबह खाली पेट पीना ज़्यादा फाइदे मन्द होता है अगर आप कोई बिमारी में ले रहे हैं तो सुबह साम दो टाइम इसका काधा बना कर पी सकते हैं परिजाद के फूल और पतों में बीतामिन C और एंटि-अक्सिडेन्स होते हैं जो हमारे रोग परती रोधर छमता को मजबूत करते हैं परिजाद के फूलों का इस्तेमाल कई तरह से किया जा सकता है परिजात के फूलों और पत्तों से तेल बनाकर पीठ दर्द में लगाया जा सकता है या सरीर के दर्द में इसके लिए आपको नारियल का तेल, तिल का तेल या सरसो का तेल लेना है उसमें फूल और पत्तों को उबाल कर छान ले और फिर दर्द वाली जगह पर मालिस करे बहुत ही जल्दी आराम होता है और लगातार तीन महिने लगा लेते हैं तो हमेशा के लिए दर्द ठीक हो जाएगा परिजाद के फूलों की चाय पीने से पाचन किरिया सुधरती है इसके लिए 5-7 फूलों को पानी में उबाल कर पी लेना चाहिए परिजाद के फूलों का सेवन करने से हिरदई रोग से भी बचा जा सकता है परिजाद के पत्तों को पीश कर सहद में मिला कर पीने से सूखी खासी ठीक होती है चहरे को सुन्दर बनाने के लिए 20-25 फूलों को लेकर कूट ले और इसमें थोरा सा एलोवेरा जल और दोसे तीन बुन्द गुलाब जल मिला कर एक पेस्ट जैसा बना ले और हर रोज चहरे पर लगाए आपका चहरा कुछी दिनों में खुबसूरत बेदाग हो जाएगा कोई भी बाहर की क्रीम लगाने की जरूरत नहीं परेगी नहीं ब्यूटी पालर में चाकर महगे महगे फेस्ट जल करवाने की भी जरूरत परेगी ये फूल इतना फाइदेमंद है दोस्तों आपको आजकल काफी जगों पर ये पोधा देखने को मिल जाएगा पर ये पोधा कभी धर्ती पर था ही नहीं इस पोधे को स्वर्ग से धर्ती पर लाया गया था ये स्वर्ग का पोधा है इसलिए इस परिजाद के पोधों के फूल, पत्यां और डंडियां इतनी सक्तिसाली होती है कि बहुत सारी बिमारियों को दूर करने में मदद करता है यदि किसी को सटिका की प्रॉबलम है, जिसमें कमर से दर्ज शुरू होता है और पैरों तक भ्यानक दर्द होता है वो चल फिर भी नहीं पाते हैं, हिल्डूल भी नहीं पाते हैं उस इस्तिती में आपको तीन से पाँच पतियों को लेकर बरिया से साप पानी से धोले और अच्छे से कूट लेना है एक गिलास पानी में पतियों को उबालना है, जब पानी आधा रह जाए तो छान कर पीए दो बार आपको इस काधा को लेना है, सुबा और साम में सुबा आप खाली पेट ले सकते हैं और साम में खाना खाने से दो गंटे पहले तो आपके सरीर में कहीं भी सूजन है, दर्द है, उसमें ये काधा बहुत ही ज़्यादा लाब देता है और अर्थराइटिस के दर्द में आपको तीन से चार पतियों और दो से तीन फूलों को लेकर बढ़ियां से दो लेना है और एक ग्लास पानी में धीमी आज़ पर ढखकर उबालना है जब पानी आधा रह जाए, तो छान कर पी लीजिए, अर्थराइटिस में भी ये बहुत ही ज़्यादा आराम दिलाएगा हरवल टी के रूप में भी हार सिंगार का परियोग अत्यन्त लाबकारी है यदि आपको कफ की परिशानी है, खासी वावल गम है, तो आप इसकी चाय बना कर भी पी सकते हैं चाय बनाने के लिए आपको डेर कप पानी लेना है, और दो हर सिंगार के पते, दो फूल लेने हैं, और दो तुलसी के पते सभी को अच्छी तरह से दो कर, कूट कर, पानी में डाल कर, धीमी आज पर उबाले, जब एक कप रह जाए, तो आपको पी लेना है ये चाय आपको सर्दी, खासी, बलगम से तो राहत दिलाए गया ही, और साथी पेट में जितना भी गंदगी, कच्रा जमा होगा, सभी को साफ करने में काफी मदद करेगा पेट में कीरे होते हैं, उसको भी ये समाप्त करेगा ये हर सिंगार का पत्ता पढ़ने वाले बच्चों के लिए भी काफी फायदेमंद है बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है, एक आगरता की कमी है, गुस्टा जादा आता है, चिरचिरापन है तो आप एक पत्ते को अच्छी तरह से धो कर दे दे, और बोले अच्छी तरह से चवा चवा कर खा ले उपर से एक ग्लास या आदा ग्लास पानी पिला दे, ऐसा करने से बच्चों की एकागरता बढ़ेगी क्योंकि हार सिंगार का पत्ता ब्लाड पियूरिफायर भी है, ये रक्त को साफ करता है और बेन में ऑक्सीजन और ब्लाड सर्कुलेशन की मात्रा को सही करता है, जिसके कारन बच्चों का यादास्त और एकागरता बर्च जाता है हार सिंगार का काढ़ा सुगर रोगियों के लिए रामबान उसदी है, सुगर लेवल को नियंतरन करने के लिए आपको पत्ता चवा लेना है, या फिर काढ़ा पी लेना है, आपका सुगर ठीक रहेगा तो दोस्तों आप भी इस दिब में चमतकारी पॉधे को अपने घर में आवसे लगाए और डे सारे स्वास्तलाब ले, दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी आवसे कर ले, क्योंकि अगली वीडियो में मैं एक ऐसा चमतकारी तेल बनाने का तरीका शेयर करने वाली हूँ, उस तेल को लगाने से सभी तरह के दर्द में आपको राहत मिलेगा, यदि आपको आज की हमारी ये वीडियो और जानकारी पसंद आई तो प्लीज एक लाइक कर दे, यहां तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,